हेलो फ्रेंट्स आयाम कुरूबा एंड यू आर वाचिंग वैल अकेडमी हम दिस्क्रिट मेंदेमेटिक्स की सीरीज में सेट ठीरी देख चुके हैं और हम रिलेशन की बारे में बात कर रहे थे क्या होता है उसके ऊपर हम बेजिक कौन्स व्रीशन सपर पॉर्म कर सकते हैं उसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो सारा हमने देख लिया है तो ऐज देखते हैं कि टाइप सफ यूपर्टी जो प्रेलेशन और और शायंट आप में ताइप्स प्रेलेशन अब टाइप E-reflexive, symmetric, anti-symmetric, asymmetric and transitive इतने types of relations है और कुछ relations जो है वो इन लोगों के combination से बने हुए है जो हम उसके आगे के वीडियो में देखेंगे तो आज सबसे पहले देखेंगे reflexive relation reflection का हिंवी में सीधा मतलब होता है प्रति बिंब मतलब एक जैसा एक के जैसा अगर दूसरा element हो तो उसको reflexive relation बोलेंगे तो देखते है definition क्या कहती है relation R over A cross A is reflexive अगर A, A वो सारे reflexive pairs मतलब एक दूसरे से ये एक दूसरे की mirror image है तो इसको reflexive pair बोलेंगे belongs to R वो सारे pair relation में होने चाहिए for all क्योंकि यहाँ पर symbol है for all तो यह जो है वो A cross A matrix का cross product है हमने matrix of relation representation देख लिया है और मैंने said A is equal to 1, 2, 3 के ऊपर यह matrix बनाया है तो देखते हैं कौन-कौन सी pair है हमारे पास तो हम definition से देख सकते हैं कि कोई भी reflexive relation में यह तीनो pair include होने चाहिए तो अब हम example देखें कि और verify करेंगे कि reflexive relation exactly किसको बोलता है सबसे पहले में ले रही हूं 5 अब 5 के पास कोई element ही नहीं है और reflexive relation यह बोलता है कि आपके पास यह तीनो pair present होने चाहिए मतलब कोई भी relation over a cross a must contain pairs 1 1 2 2 and 3 3 यह तीनो pair include होने चाहिए कभी उसको reflexive relation बोलेंगे तो यह reflexive relation नहीं है next r is equal to 1 1 1 2 1 3 अब इसमें एक pair 1 1 जो reflexive है लेकिन बाकी के दोनो pair नहीं है that is 2 2 and 3 3 तो यह हमारा reflexive relation नहीं है third है 1 1 2 2 and 3 3 तो यह exactly diagonal elements है तो इसको हम reflexive relation बोलेंगे और इस specific relation को हम diagonal relation भी बोलता है that is diagonal over a is equal to यह सारे diagonal elements आगे देखते है r is equal to 1 1 2 1 2 2 3 1 and 3 3 अब इसमें diagonal elements तो है और उसके साथ बाकी के elements भी है तो yes यह भी हमारा reflexive हो गया क्योंकि हमारे पास सारे pairs है 1 1 2 2 and 3 3 और उसके साथ हम कोई से भी पैर पूरे मैंसे कोई से भी पैर लेले फिर भी यह relation reflexive रहेगा तो आगे हम देखेंगे कि अगर मेरे पास a cross a cross product है तो मैं उसमें से कितने reflexive relation बना सकती हूँ चो कि अकसर आपकी exam में पूछा जाता है तो अब हम कोशिश करेंगे कि हम total number of reflexive relation को डून सकें जहां मेरे पास एक set a है और उसकी cardianity n है मतलब हमारा a cross a में n cross n n square product आएंगे कैसे दिखते हैं 1 से लेके n तक हमारी rows जाएंगी और 1 से लेके n तक हमारी columns रहेगी मैं diagonal elements लिख लेती हूँ तो यह बन किया हमारे relation matrix अब हम जानते हैं reflexive relation में हमको diagonal pairs लेने ही लेने है मतलब की n pairs हमको लेने है तो इसके लिए हमारे पास कोई choice नहीं है और हम जानते हैं कि total हमारे पास n square number of pairs क्योंकि हमारे पास n cross n matrix है तो n cross n matrix में total n square pair होगी तो हमारे पास choice of elements हो जाएगा n square total उसमें से n हटा दे तो हम n square minus n इतने elements में से choose कर सकते हैं कि either उनको लेना है कि नहीं लेना है हम आगे देख चुके कि अगर हमारे पास दो choice है किसी pair के बारे में कि अगर हमें कोई pair लेनी है कि नहीं लेनी तो उन choices को हम 2 raise to n square minus n से represent करेंगे और यह हमारा हो जाएगा number of relations तो number of reflexive relation हो जाएगे 2 raise to n square minus n जहाँ पर हमने क्या किया n जो है n elements हमारे पास fix है कि n pairs किसी भी relation में आएगी ही आएगी अब n से ज्यादा भी आ सकती है ठीक है तो हमारे पास बाकी के elements के लिए तो हमने चॉइस है कि मैं यह element ले सकती हूँ यह तो नहीं ले सकती यह वाला element ले सकती हूँ यह तो नहीं ले सकती तो कितने elements रहेंगे जिसको हम चूज कर सकते है that is total n square minus यह compulsory n तो n square minus n हमारे पास बाकी के element होगे जिसको लेने या ना लेने से relation तो reflexive ही रहेगा इसलिए हमारे पास जितनी choices उतने हमारे number of relations तो आशागर तो यह चीजा को clear हो गई होगी हमने types of relation में आज reflexive relation देखा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो like जरूर कर दीजेगा अपने बाकी के friends के साथ शेयर कीजे या फिर university में पढ़ रहे है अगर आपने अभी तक वेल अकेडमी चैनल को subscribe नहीं किया है तो आज ही कर दीजे और bell icon press कर दीजे तक कि आपको हरोज हमारे वीडियो की notification मिलते रहे Thank you for watching झाल झाल